TGT और PGT की कच्छाओं का संचालन आज से संस्थान में प्रारंब हो रहा है, जिसकी एक अथेंटिक इन्फॉर्मेशन, कौन-कौन से भी से रन कराये जाएंगे, उसका क्या प्रोसेस होगा, क्या मार्डियूल होगा, किस प्रकार के एप्रोस से हम लोग इस पूरी प्लानिं जैसे कि बाकी प्रतियोगी परिच्छाओं की त्यारी करने के दौरान होते थे, आपका प्रोसा उसी प्रकार से हम लोग इहां पर मिंटेन करेंगे, जैसे कि बाकी प्रतियोगी परिच्छाओं को त्यारी करने के दौरान हम लोगों ने किया है, आप में से बहुत सारे दोरान पढ़ चुके हैं, चाहे ओ आपका UP टेट रहाओ, सूपर टेट रहाओ, सी टेट रहाओ अन्य परिच्छाओं के साथ हमारे साथ आपर टेस्ट थे, आप हमसे अभी तक aptitude और एकद्यूसी परिच्छाओं की आपके सामने प्रेजंट करने की पूरी और सक्सेस्फुल कोसिस करूँगा यहां पर मैं यहां पर आज से TGT मैस की स्टार्टिंग कराने की है तो इस कच्छा की स्टार्टिंग करने जा रहा हूँ TGT की और PGT की, अगर हम eligibility criteria होनी चाहिए किस प्रकार से हम विसे का चैन कर सकते हैं कैसे हम अपनी special degree का प्रयोग कर सकते हैं अंको की counting कैसे निर्धारित की जाती है चाहे वो आपके interview से ली जा रही हो चाहे आपके return exam से ली जा रही हो चाहे आपकी special degree से ली जा रही हो तो मुझे आपको हर चीज से अउगत कराना होता है। इसलिए हमने यहाँ पर पूरे पाठिकरम की रूप रेखा और साथ-साथ पूरे eligibility criteria को मैंने वीडियो के नीचे description में attach कर रखा है। आप वहाँ से उसको download कर सकते हैं और उसको देख करके समझ सकते हैं कि क्या-क्या schedule रहेगा, क्या-क्या हमारे साथ syllabus का part रहेगा और क्या-क्या हमारे eligibility criteria रहेगी इसको आप लोग वहाँ से read कर सकते हैं। हलाकि farm भरने से पहले आप इन सब चीजों को notice करते हैं और तभी farm को बढ़ते हैं और तभी आप लोग परिच्छा की preparation करते हैं। तो मुझे पूरा भरोसा है कि पार्ठिक्रम को अच्छी तरह से read कर लीजिए, पार्ठिक्रम को अच्छी तरह से पढ़िए, अपनी पूरी proper knowledge रखिए और topic के साथ सुरुआद करिए। हम यहाँ पर आज की सकच्छा के माध्यम से आपको बताने की कोशिस करेंगे, कि कैसे यहाँ पर topic relate करेगा आपके साथ, आपके पार्ठिक्रम का कौन सा हिस्सा सबसे important है, और हम किस प्रकार से सुरुआद करेंगे, आप मेरे पढ़ाने की सहली पूरे रूप रेखा को प्रापरली समझेंगे, आज किस क्लास के माध्यम से, मैंने math आपको जो है aptitude, geometry, mensuration, मतलब advance, algebra, इन सारी चीजों को प्रापरली पढ़ाया है, आपने तमाम और एक दो सी परिच्छाओं की त्यारी की है, उस दौरान आपने जो math पढ़ी है, अगर उस math की बात की जाए, तो हम लोग असनातक अस्तर की परिच्छा में उसका 40 से 50 प्रतिसद यूज करते हैं, हलाकि इसमें प्रस्णों का label, तरीका, इसके पूछे जाने की स्थिति, पूरी तरह से अलग होती है, तो मैं इन सब चीजों को relate करने की कोशिस करूँगा, और आपको बताने की पूरी कोशिस करूँगा, कि आप कैसे इन सब चीजों से different अनुभों कर पाएंगे, हम यहाँ पर एक aptitude type की math नहीं पढ़ रहे हैं, इसको आप लोग को ध्यान में रखना होगा, यहाँ पर कि जो math से हो पूरी तरह से IIT label या defense label की math, मतलब 12th label की math से relate करती हुई होती है, आप पार्ठिक्रम को देख करके समझ सकते हैं और सीख सकते हैं, तो जब हम लोग उस प्रकार की math, जो की 12th label की, या हम कह सकते हैं कि आपकी इस परिच्छा की तैयारी हितो डेबलब की गई है, उस math को पढ़ने के दौरान हमने इस बात कानवो किया, वैसे आप किसी भी math की बात करें, कोई भी math अगर आप लोग पढ़ते हैं, तो math पढ़ने के लिए जो सबसे important term होता है, या हम कह सकते math की जो सुरुवात होती है, math का जो foundation बना हुआ है, वह पूरी तरह से function पर बना हुआ है, function को हम लोग यहां पर एक और नाम दे सकते हैं, इसको हम method कहते हैं, इसको हम rule कहते हैं, आपको पता है अच्छी तरह से कि math का सारा approach, method और rule पर ही dependent होता है, math के different different पहलूँ को पढ़ने के लिए, हमें अलग-अलग प्रकार के rules को ही describe करना पढ़ता है, समझना पढ़ता है, इस प्रकार के इस rule की analysis करने के दोरान, हम को यह समझ में आता है, कि ए rule एक किसी एक relation को explain करता है, मतलब दो हमारे पास अलग-अलग collection है, उन collection के बीच क्या relation है, उस relation को explain करने का काम कौन करता है, function करता है, तो relation के लिए भी आपको ध्यान में रखना होगा, कि मेरे पास कम से कम दो domain होने चाहिए, दो domain अर्था दो मेरे पास अलग-अलग collection होने चाहिए, तब जाकर कि हम लोग relation explain कर पाएंगे relation को हम दिखा पाएंगे समझा पाएंगे और इस relation को explain करने का काम किसका होता है function का होता है अब ये जो domain बनते हैं अगर देखा जाए तो ये सभी के सभी कोई न कोई एक collection होते हैं इस collection को अगर हम explain करके रखे तो हम set कहते हैं आपके पाठिकरम में function तो directly नहीं दिया है लेकिन set theory से start किया और set को समझ करके ही हम set theory को अच्छे से पढ़ सकते हैं set का foundation अगर हमने अनुभो किया तो set को मैंने देखा कि set के बगार relation possible नहीं है और relation के बगार function possible नहीं है तो set का role बहुत बड़ा होता है और set को भी पढ़ने के लिए हमें collection के different approach को पढ़ने की जरूवत होती है जैसे कि हमें पूरे numbers के बारे में information चाहिए संख्याओं के बारे में संख्याओं के classification को समझने की जरूवत होती है पूरे alphabetical सुरूप को पढ़ने की जरूवत होती है साथ साथ हमें कुछ ना कुछ ऐसे भी जो extra knowledge होती है जो की nature की, जो की political manner की बहुत सारी ऐसे terms and terminologies होती है जिसको हमें पढ़ने की आउसकता होती है तो आपको set तो मैं start करूँगा पढ़ना और set के पूरे foundation को मैं आज की class में आपको explain करने की कोसिस करूँगा मैं इसके 2-3 segment आपके सामें present करूँगा आप यहां से आज शुरू कर सकते हैं लेकिन अन्त यहां पर नहीं होगा इसके लिए और कच्छाओं को आपको फेस करना पड़ेगा और कच्छाओं को आपको बेट करना पड़ेगा लेकिन मैं पूरा भरोसा दिलाता हूँ अगर आपने एक भी दिन सेट नहीं पढ़ा है आपको बिल्कुल से भी नहीं समझ में आया आद तक आज की इस कच्छा के बाद आप ऐसा नहीं कहेंगे पूरा भरोसा है कि मैं ऐसा कर पाऊंगा आपके लिए और मुझे पूरा भरोसा है जिसे मैं अभी तक फेस करता आया हूँ कि आप लोग आज सेट सीख पाएँगे एक्च्छल में आप सेट आज सीख पाएँगे इस बात का मैं आपको कमिट्मेंट करताओ हूँ कि अगर सुरू से लेके इंड तक वीडियो को देखा आपने प्रापर लिए सेट को पढ़ने के लिए जैसे मैंने कहा numbers की आवसकता होती है number की classification की आवसकता होती है मैंने इस lecture को कई बार public platform पर लिया है मैं इसकी भी एक बहतरीन वीडियो मैं description में attach करवा दे रहा हूँ अगर आप numbers और number के classification को क्योंकि set को पढ़ने के दौरान मुझे उसकी आवसकता होनी ही होनी है मतलब यह done है यह sure है कि set बेगार number के classification के अच्छे से नहीं सीखा जा सकता है इसलिए आपको मैं यहाँ पर एक थोड़ा सा suggest करूँगा कि आप description में जाएए number system के उस video को भी download करिए note करिए उससे भी number के classification को अच्छी तरह से पढ़िए तो आप set पढ़ने के दौरान बड़ी ही सहज फील करेंगे बहुत अच्छा लगेगा आपको मैं आज जो सुरू करने जा रहा हूँ यहाँ पर status कह सकते हैं इस्तिती कह सकते हैं जिसका स्रेज आता है जार्ज केंटर को जार्ज केंटर वह विक्ति थे जिन्होंने इस प्रकार का approach समाज को दिया जिसका आज एक बेहतरीन applications हम लोग फील करते हैं अनुभाव करते हैं मैस मेंने ही daily life में भी हम लोग इसको utilize करते हैं यूज करते हैं तो मैंने आपको set के बारे में एक line बताई या बाकी की mathematics चाहे हो arithmetic हो चाहे हो algebra हो geometry, mensuration, statistics हो किसे भी अन्य प्रकार की mathematics से totally हट कर होता है यह एक प्रकार के अलग ही environment को आपके सामने present करता है इस पूरे topic को पढ़ने के दोरान हम math में हम बाकी सारी चीजों को explain कर रहे हैं कुछ अलग-अलग points मैंने यहाँ पर present कर रखा है तो आई structure मैंने यहाँ पर पहले से already mention करके रखा है जिसमें समुच्चे से relate करते हुए जितने भी points हो सकते है जो कि आपकी परिच्चा को और पूरे समुच्चे को explain करेंगे उसको मैंने properly यहाँ पर explain कर रखा है सुरुआत में सबसे पहले हैं definition upsets मतलब समुच्चे की proper परिभासा यहाँ पर सीखेंगे कि समुच्चे actually होता क्या है क्या उसका concept है पूरी तरह से हम इस definition के अंतर गत लेंगे दूसरी बात अगर हमने define कर दिया हम उसको कैसे denote करेंगे उसको denote करने के दोरान हम उसके awayo को उसके नाम को उसके space को हम कैसे प्रदरसित करेंगे इस चीज को हमें यहाँ पर denote करने के दोरान सीखना होगा उसके अलग-अलग classification या उसके अलग-अलग presentation के तरीके क्या हो सकते है मतलब एक ही set को हम अलग-अलग रूपों में कैसे दिखा सकते है इसके लिए हम representation सीखेंगे जो कि हम लोग यहाँ पर प्रदरसित करने का concept सीख करके आगे बढ़ेंगे classification के अंतरगस समच्यों की पूरी तरह से हम लोग यहाँ पर वर्गी करण करेंगे मतलब proper क्या वर्गी करण होता है set का set के जितने भी अलग-अलग प्रकार होते हैं उनको हम कैसे explain करते हैं इसको हम classification के अंतरगस सीखेंगे कुछ एक point मैंने यहाँ पर नहीं लिखा है क्योंकि classification के बाद हम direct characteristics मतलब समच्यों की विसेस्ता नहीं ले सकते हैं यहाँ पर हम समच्यों की विसेस्ता लेने से पहले या हम कह सकते हैं अगर हम विसेस्ता भी ले ले जैसे हमने characteristics पूरी ले लिए कि कैसे set की equivalency होती है equality होती है इन सब चीजों को समझने के पहले हमें जरूत पड़ेगी subset की that is the most important part subset का मतलब होता है उप समुच्य आप जानते हैं इस बात को subset कार्थ होता है उप समुच्य उप समुच्य the most important segment in the set theory हम इसको X के साथ ही complete करके चलेंगे जब हम वरगी करण बताएंगे उसी दौरान हम आपको subset के बारे में जानकारी देंगे अब जब subset बताएंगे ही तो उस दौरान हम आपको पता है कि हम लोग यहाँ पर subset की भी जो अलग-अलग प्रकार होते है जैसे कि proper subset है normal subset है साथ-साथ power set की भी बात यहाँ पर की जाएगी power set भी हम लोग पढ़ेंगे power set को पढ़ने के बाद जब हम operation में जाएंगे मतलब समुच्यों की जितने भी सम्मंदित गड़ना है उसको पढ़ेंगे उसके पहले ही मैं आपको यहाँ पर band diagram के बारे में जनकारी दूँगा मतलब band diagram जो की एक SI structure diagramatical structure होता है जो बड़ी सी बड़ी criticality को आसानी से explain कर देता है समझा देता है जो इसी का module है इसी का part है तो आपने एक प्रकार से देखा कि हम लोग यहाँ पर वर्गी करण करने के बाद subset मतलब characteristics को read करने के बाद subset उचित उस समुच्य मतलब proper subset normal subset साथ साथ power set और band diagram को पढ़ेंगे तब हम इनसे relate करते हुए जितने भी operations है जैसे की union करना intersection करना difference निकालना complementation करना यह सब कुछ हम operation के अंतरगत पढ़ेंगे फिर हम लोग यहाँ पर इसकी जितनी अलग-अलग identities होती है अलग-अलग law होते हैं set को relate करते हुए उनके operation को relate करते हुए उनको explain करेंगे फिर इसका huge application हमारा इसका real life में क्या application है क्या अनुप्रियोग है प्रस्णों के माध्यम से question के through हम लोग यहाँ पर application के अंतरगत पढ़ेंगे बाद में Cartesian product जिसको हम कारती गुडन खंड कहते हैं इसी को ले करके हम लोग relation में चले जाते हैं मतलब relation को पढ़ने के पहले तरह से अलग-अलग lectures के माध्यम से हम आपको इसको पढ़ाएंगे तो आप सब लोग इस पूरे points को आप note कर सकते हैं अपनी copy में यही हमारा structure होगा जिसके थुरू हम लोग पूरे set को हम cover करेंगे जो आपकी परिच्छा से relate करते हुए होगा जो आपके परिच्छा के प्रस्टों को लेते हुए होगा मैंने set theory के बारे में बताया कि अलग प्रकार की mathematical discipline होती है जो पूरी तरह से अन्न mathematical approach से अलग होती हट कर होती है इसलिए मुझे इसके एक-एक पहलू को properly समझना होगा सबसे पहला सब्द मैं लिख रहा हूँ sit हिंदी में जिसको आप समू, समुच्चे कुछ भी नाम दे देते हैं इसको मैंने का समुच्चे समुच्चे कह सकते हैं, समू कह सकते हैं collection कह सकते हैं, अपने हिसाब से हम इसकी नाम current कर सकते हैं इसकी जब definition मैंने दी तो definition में मैंने बताया इसको अगर हम explain करें इसका जो definition बन कर सामने आएगा आप अपनी copy में लिख सकते हैं तो सबसे पहले सब्द यहां पर है collection अर्था समूह और दूसरा सब्द हमारे सामने जो बन कर आया है वो है object मैं यहां पर दोनों चीजों के बारे में आपको explanation दे रहा हूँ सबसे पहले मैंने कहा कि यह समूह है यह collection है किसका object का object मतलब elements यह आप हिंदी में इसको aware कह सकते हैं किसका well defined object का मतलब well defined nature का well defined का मतलब होता है पूरता परिभासित या पूरी तरह पूरी तरह से परिभासित हो एक एक सब्द को हम लोग यहां पर लेके चलते हैं मैंने का एक ऐसा समूह है जो aware का है मतलब elements का है लेकिन उन aware का है जो की पूरता परिभासित हो जिनकी proper definition दी जा सकती हो अर्थात इन aware को explain करने के लिए हमें जरूत पड़ेगी statement की या हम कह सकते है sentence की आप कह सकते है sentence की sentence या हम statement की बात करेंगे जिनका प्रियोग हम aware को explain करने के दोरान करेंगे अब आपको थोड़ा सा यहां पर differentiate करना पड़ता है sentence जिसको हिंदी में वाक के कहते हैं और statement जिसको हम लोग क्यथन कहते हैं अब आपको अच्छी तरह से पता है कि कुछ भी बोले जानाए वाला जो definition होती है कुछ भी बोले जानाए वाला सब्दों का समूह होता है वह sentence कहलाता है लेकिन वह सभी समूह आपका statement नहीं होता है जैसे आप example के तौर पर समझे कि आप statement को कुछ ऐसे कह सकते है जो की uniform हो जो सब के लिए हो सब के उपर applicable हो जैसे nature के बारे में कुछ बोला जाए mathematically कुछ बोला जाए या सब के उपर applied हो चाहे वह गलत हो चाहे वह सही हो जैसे मैं कहूं कि sun rises in the east सूरज पस्पूरम में निकलता है अगर मैं sun rises in the west भी बोलूँगा तो पस्चिम में निकलता है आप बात गलत है लेकिन वह statement है कैसा statement है गलत statement है बाकी सारी चीज़ जैसे मैं कुछ बोल रहा हूँ आप कुछ बोलिये अन्ने कोई कुछ बोले पर्टिकुलर किसी के बारे में बोलने के दोरान जो भी वाक्यों का समूव होता उसको sentence कहते हैं और अगर माली जी वह uniform हो सब के उपर applied हो जैसे माली जी प्रधानमंत्री जी ने कोई घोंसड़ा कर दी तो वह सब के उपर applied है नेचुरल कोई चीज हो रही है हम सब के साथ तो वह सब के उपर applied है कोई चीज किसी के लिए हानिकारक है जैसे smoking करना हानिकारक है तो सब के लिए हानिकारक है तो वह statement है तो इस तरह को हम सबसे पहले categorize कर लेते हैं यह statement की मदद से ही इस collection को explain किया जाता है इसलिए मैं यहाँ पर बता देना जरूरी समझ रहाता मुझे लगा कि यहाँ पर जो यह object है जिनको हम aware कह रहे हैं यह पूरता defined होने चाहिए इसको समझने की सबसे पहले आवा सकता है मैंने जैसे कुछ example लिए मालीजे मैंने कहा आपको ध्यान दिजेगा मैंने कहा collection of collection of students students in a class कच्छा के सभी छात्रों का समूँ कच्छा के सभी छात्रों का समूँ आप बिल्कुल notice कर सकते हैं वह एक प्रकार का sentence होगा और वह sentence एक प्रकार का set generate करेगा मतलब जो हमारे पास elements लिए गए हैं उन elements का सही उपयोग किया गया है अगर मालीजे मैंने कहा collection of ध्यान दिजेगा मैंने कहा collection of each natural number each natural number जिसको हम हिंदी में प्राकृतिक संख्या कहते हैं प्राकृतिक संख्या मैंने कहा less than 5 less than 5 मतलब 5 से छोटी सभी प्राकृतिक संख्याओं का समू तो आप भी एक प्रकार का collection बना और defined collection बना अब मैंने जिसे एक दूसरा sentence लिया मैंने कहा collection आप collection आप each honest person each honest person in the city honest person in the city मतलब सहर के सभी इमानदार लोगों का collection अब जब ए सब्द हमारे सामने बन कर आया इमानदार बेइमान अच्छा बुरा मीठा खटा तीखा ए सब्द जो बन कर आया जो किसी भी एक बैलू की quality explain करता है वह सिट नहीं होगा वह सिट नहीं होगा अर्थात यह पूर्टेह defined नहीं हो रहा है अगर मालीजी एक समू है या सहर में से मैंने आपको एक सर्वे करने को कहा कि आप जाईए इस चौराहे पर खड़े सभी लोगों में से बोलिए जो जो इमानदार है ओ ओ ओ हमारे समू में आ जाएं अब आप बताईए कि कौन कहेगा कि मैं बेमान हूँ या हमारी मीजर करने की कटेगरी क्या है ऐसा कोई मेरे पास इंस्ट्रूमेंट तो है नहीं कि हम उसको दिखा देंगे तो पता चल जाएगा कि मानदार है कि बेमान है इस प्रकार का जो एक्जैक्ट मीजरमेंट करने का पॉसिबल सिच्वेशन हमारे सामने नहीं होता है वह हमारा बेल डिफाइंड नहीं होता है जिसको समझने के लिए बस ऐसे समझिए जो आप इन एलिमेंस को देख रहे थे जिन आवयवों को देख रहे थे हम ऐसे कह सकते हैं यह जो एलिमेंस हैं अर्थात आपजेक्ट हैं यह दो प्रकार के हमारे सामने बन कर आएंगे एक तो कॉंटिटेटिव होंगे कॉंटिटेटिव का अर्थ होता है गड़ना पर बेजड है मतलब इनकी गड़ना संभो है दूसरा कॉंटिटेटिव होते हैं अब आपने देखा कॉंटिटेटिव और कॉंटिटेटिव दो अलग प्रकार के नेचर किसी भी आउयों के बन कर आएं कॉंटिटेटिव का मतलब जो गुडवत्ता पर अधारित हों अगर मान ळीज़े मैं आपसे कोई इक कallection select करने को बोलूं जो कॉंटिटि पर बेस्ड है तो वह set generate करेगा लेकिन अगर वह quality पर based है अर्थाद गुडवत्ता पर based है तो वह set generate नहीं करेगा अर्थाद उसकी proper definition संभो नहीं है जैसे मैंने गुडवत्ता की बात करी तो मैंने honesty की बात करी मैं beauty की बात करूँ मैं अच्छाई की बात करूँ मैं बुराई की बात करूँ जहाँ पर भी quality के हिसाब से collection को read करने की बात आएगी वह set generate नहीं करेगा लेकिन जहाँ पर भी quantity की हिसाब से set को या elements को collect करने की notice करने की बात आएगी वहाँ पर set generate होगा चाहे वह class के बच्चों का समूँ हो घर के सभी सदस्यों का समूँ हो आपके office के सभी कर्मचारियों का समूँ हो भारत के सभी प्रधानमंत्री का समूँ हो सभी natural numbers का समूँ हो पूरे संसार में जितने दे से उनका समूँ हो भारत के सभी राज्यों का समूँ हो जितने भी university से उनका समूँ हो चाहे आप उसे गिन सकें चाहे आप उसे ना गिन सकें लेकिन उसको quantity पर होना अनिवारे है तभी वह एक set है तभी उसकी हम एक definition दे सकते हैं याद अगर आपको कभी कोई ऐसी situation बनकर आपके सामने आए जहां पर कुछ statements दिये जाएं और मुझे निर्धारित करना हो कि वह set है कि नहीं है इस बात को हम लोग यहां पर पहले से fix कर लेना हमारे लिए जरूरी होता है जैसे मैं यहां पर कुछ sentence ले रहा हूँ और आप से discuss करन क्या हुआ sentence ओ set है या नहीं है इसके बारे में हम लोग बात करते हैं तो आईए कुछ statements हम लोग लेते हैं जैसे आपके सामने इस तरह से words बनकर आएंगे लिखा है इसमें पढ़ते जाएंगे हम लोग एक एक करके कि which are the following collection are the sets या हैं set की नहीं है justify your answer अपने answer को आप सही सब्सक्रारी चीजों को यहां पर बताया गया है जैसे मैं एक एक करके explain करूं मुझसे कहा गया the collection आप all natural number less than 100 100 से छोटी सभी प्राकृतिक संख्याओं का समूं yes set है आप कह सकते हैं बिल्कुल set सम्भो है इनसे दूसरी बात अगर हम लोग करें 100 से छोटी सभी प्राकृति किया जाता वह जानना जरूरी है यह natural number है और natural number जो होंगे जिसको हिंदी में हम लोग प्राकृतिक संख्या कहते हैं इसको represent करने के लिए हम capital yen का प्रियोग करते हैं इस capital yen के द्वारा हम प्राकृतिक संख्या को प्रदरसित करते हैं जिनकी जो सुरुवात होती है वह एक से होती है एक के बाद दो दो के बाद तीन चार पांच इस प्रकार से यह सारी चीजे आपके सामने बन कर आती हैं यह 100 से छोटी सभी प्राकृतिक संख्याओं का समू है अर्थातिया आपका सही दूसरा देखिए कहा गया है कि सहर के सभी इमानदार लोगों का समू अभी मैं इसी चीज को लेकर के आपको समझाया आप इच ऑनेस परसं इन दे सिटी यह आपका सेट नहीं बनाएगा मतलब यहां पर कॉंटिटी के हिसाब से एक्स्प्लेइन करने की बात आई है इसलिए यह सेट जनरेट नहीं करेगा अगला देखेंगे हम लोग यहां पर तीसरा हम मारे सामने क्या बोला है कि the collection of novels written by स्री जैसंकर प्रसाद स्री जैसंकर प्रसाद के द्वारा लिखे गए उपन्यासों का संग्रा बिलकुल सेट बन जाएगा उसको आप गिन भी सकते हैं लेकिन वह सेट भी है क्योंकि उन्होंने जितने उपन्यास लिखे उन्होंने ही लिख है इसलिए इसको हम सेट कह सकते हैं अब जैसे अगला देखेंगे सड़क पर चल रही सभी गाडियों का समूख मतलब अंगरीजी में देखिए the collection of vehicle running on the road अब कोई कहे कि सड़क पर चल रही गाडियों को कैसे read करें आप कोई भी एक सड़क के अंदरित कर लीजिए जिस सड पर आप नोटिस करना चाहते हैं उसके दोनों किनारों पर कैमरे लगा दीजिए आप सुबह से साम तक की reading कर सकते हैं कि कितनी गाडियां चल रही हैं अर्थात यह एक सेट जनरेट कर देगा मतलब यह भी एक सेट बना देगा इसको भी आप लोग यस कह सकते हैं संसार के द होता है किसी सामाने जानवर को भी देख करके किसी भी व्यक्ति को डर लगता है और किसी को नहीं लगता है इसलिए हम इसको कटेगराइज नहीं कर सकते क्योंकि यहां पर quality based है इसलिए हम इसको कहेंगी कि यह सेट नहीं होगा यह सेट नहीं होगा आगे में बढ़ होगा औ The collection of each Prime Ministers of India since 1947, मतलब 1947 से लेकर के अब तक के भारत के सभी प्रदानमंत्रियों का समूँ बिल्कुल सेट बन सकता है, यस इसका एक possible collection आप जरेट कर सकते हैं, मतलब सेट बना सकते हैं, आगे देखिए, The collection of most talented students इंदब यहाँ पर भी सीधी सी बात है, यहाँ भी quantity को focus ना करके quality को focus कराया गया है, भारत कच्छा के सभी मेधाबी छात्रों का समूँ, तो यहाँ पर मेधाबी हम किसको कैसे करें, अब आपको पता है कि कोई किसी बिसे में बड़ा ही ग्यानवान होता है, कोई किसी बिसे में होता है, किसी को गड़ित आती है तो हिंदी नहीं आती है, किसी को हिंदी आती है तो गड़ित नहीं आती है, अब गड़ित वाला कहेगा मैं बहुत तेज, हिंदी वाला कहेगा मैं बहुत तेज, तिस प्रकार की category निर्धारित नहीं की जा सकती है, अर्था तिया भी आपका 9 होगा आगे मैं बढ़ूँगा इसके बाद अब हाज पुडांग संख्याओं का समूँ अब पुडांग कहों मतलब integer हों अब आपको फिर मैं वही कहोंगा कि number system को अच्छे से देख लीजिए आप सभी लोग जो description में वीडियो दिया गया है integer को i से या तो z से indicate करते हैं अब हाज numbers को हम prime number जो संख्याए स्वयम से और एक से विबाज जोती है उनको अब हाज कहते हैं तो अब हाज पुडांग संख्याओं का समूँ बिलकुल possible है या set होगा भले ही इसके सारे elements को हम गिन ना पाएं लेकिन यह एक set ही कहलाएगा आगे देखिएगा एक से छोटी सभी प्राकृतिक संख्याओं का समूँ अब आप को होगे सर एक जो है क्या लिखा है the collection आप natural number less than one मतलब एक से छोटी सभी प्राकृतिक संख्याओं का समूँ ऐसे सोच कर अगर चलें तो एक से छोटी कोई प्राकृतिक संख्या नहीं होती है अर्थात इस set में कोई elements आएगा नहीं लेकिन क्योंकि quantity based है इसलिए यह भी एक set है भले ही इसके पास कोई element नहीं है इसको हम कैसे present करेंगे और मैं आपको बताऊंगा लेकिन यह भी एक set बना रहा है आगे बढ़ता हूँ और last statement हम लोग इसका notice करेंगे the collection आप each family member in my family मैंने पहले से बता दिया बेरे परिवार के सभी सदस्यों का समूँ yes possible है इसको लेकर कि हम लोग एक set बना सकते हैं इसको लेकर एक set बना सकते हैं तो मैंने अभी केवल set की definition दिया आपको और मैंने बताया कि किसे हम समुच्चे कहते हैं किसे हम समुच्चे नहीं कहते हैं यह depend करता है quantity और quality पर elements के मतलब आवयों को गिन सकना आवयों की characteristics इस्टिस दिधारित करना इन पर depend करता है जहां पर quality की बात आएगी वहाँ set नहीं सम्भव है जहां quantity की बात आएगी वहाँ पर yes, set सम्भव है आगे मैं बढ़ूँगा अब मैंने कहा जो मैंने definitions या examples अलग अलग दिये जिनको लेकर के आप एक collection generate कर सकते हैं हो सकता है आपके collection में elements गिने जा सकते हों हो सकता है आपके collection के elements ना गिने जा सकते हों या आपके collection में कोई elements ही ना हों लेकिन collection है तो set है collection के elements की proper definition है तो set है अगर ऐसा है तो हम कैसे किसी set को denote करते हैं to denote a set ध्यान दीजेगा to denote a set पूरी बात को समझने की कोशिस करिएगा अगर मुझे किसी set को denote करना है तो उसके लिए हम लोगे यहाँ पर use capital letter capital letters आप English alphabet हम अंग्रेजी के बड़े letters का प्रियोब करते हैं जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ कौन कौन से letters यूज करे जाएंगे आप A यूज कर सकते हैं B यूज कर सकते हैं C कर सकते हैं D कर सकते हैं अंग्रेजी के आप बड़े letters का प्रियोब करेंगे किसी set को denote करने के लिए set के नाम का निर्धारण करने के लिए set का मतलब संग्रह और संग्रह को केंद्रित कराया जाएगा जैसे आप किसी की अमारा लिजे आपका घर है तो घर को घर की आइडिनिटी क्या है घर की पहचान क्या है घर के बाहर लगा नेम प्लेट जिसमें घर के ओनर का नाम लिखा रहता है घर का भी एक टाइटिल आप लिकवा देते हैं वही सेट का नाम है जैसे आप क्या है अपने घर के एक अवयव है अपकी पहचान क्या है आपके फादर है आप कहेंगे कोई अगर सडक पे मिलेगा पूछा जाएगा तो बताएंगे उनका लड़का है मतलब उनकी लड़की है उनका लड़का है अर्थात आपकी पहचान ओ सेट है उस कलेक्शन का जो मेन मालिक है जिसके नाम से आप जाने जा रहे हैं आप उसके थूँ पहचाने जाएंगे मतलब सेट को डिनोट करने के लिए नाम करड करने के लिए set का हम अंग्रेजी के capital letters का प्रियोग करते हैं दूसरी चीज, जो set के अवयों हैं, जैसे मैंने का घर हमारा है तो घर के मालिक कौन हुए, मेरे grandfather या father हुए या मेरी mother हुई, grandmother हुई, ओ घर के owner हुए अब उनके हम सभी part हैं, मतलब हम सभी elements हैं तो मैंने कहा to denote, to denote elements of a set, elements of a set मतलब set के समुच्चे के अवयों को, अवयों को प्रदर्सित करने के लिए अंग्रेजी के छोटे अक्षरों का प्रयोग किया जाएगा अब आप देखो कैसे कैसे प्रयोग किया जाएगा जैसे हम प्रयोग करेंगे, इसमाल a का, मतलब हम कैसे किसका किसका प्रयोग करेंगे A का, B का, C का, D का, E का मतलब हम Small Letters का प्रयोग करते हैं सेट के औयों को निर्देशित करने के लिए दिखाने के लिए मतलब सेट का नाम करण करने के लिए capital letters और सेट के elements अर्थाथ औयों को दिखाने के लिए हम अंग्रेजी के छोटे अच्छरों का प्रियोग करते हैं अब इन अवयों को रखते कहां पर हैं ध्यान दिजेगा to store the elements of set मतलब set के अवयों को रखने के लिए ध्यान देना अगला line, अगली statement to store the elements of the set elements of set set के अवयों को रखने के लिए huge curly brackets जिसको हिंदी में हम लोग कहते हैं मजले कोष्ठक का प्रियोग करेंगे हम मजले कोष्ठक का प्रियोग करेंगे मजले कोष्ठक देखिए आपको जनरली तीन कोष्ठक दिये जाते हैं एक छोटा दिया जाता है, एक मजला दिया जाता है एक बड़ा दिया जाता है यह जो छोटा और बड़ा होता है यह किसी range को निर्धारित करता है range मतलब जैसे कि यहां से यहां तक की value जिसके बीच अनंत elements आ सकते हैं उनको निर्धारित करता है जबकि जो मजला होता है यह elements अर्थात अवयाओं को केंद्रित करता है इसलिए set के elements को store करने के लिए हम curly brackets अर्थात मजले कोश्ठक का प्रयोग करेंगे अब हम अगर देखें तो तीन बाते मैंने यहां पर बताई कि set का नाम करण क्या होगा जैसे मैंने आप से कहा कि आप अपने परिवार का ही example लेके चल सकते हैं तो जो परिवार के owner है वही set का नाम है आप समझिए आप सब हम आपके भाई बेहन मतलब आप ऐसे समझे आप अपने परिवार की अगर बात करें तो आपके father set के main name है मतलब main name set का आपके father हो गए आपकी mother आपके भाई बेहन इस सब set के elements हो गए तो capital letter से set का नाम दिखाया small letter से जो set के elements है उनको दिखाया अब इन small letters को हम रखेंगे कहा पूरा एह प्रदर्शन करेंगे कैसे इसके लिए हम लोग क्या करते हैं from English alphabet हम English के अगर हम wawels का collection ले wawels का collection ले तो wawels आप जानते हैं कि wawels में कौन कौन आता है a आता है e आता है i आता है o आता है u आता है अब देखिए ए सब उस wawels के collection के part है मतलब elements है इनको हमने रखा किसके अंदर curly brackets में इनका नाम current कैसे कर दिया ऐसे कर दिया अर्थात यह set का नाम हो गया this is the name of set यह set का नाम है name of set यह set के elements है elements of the sets और इन elements को आपने रखा कहा है इस curly bracket के अंदर रखा है अर्थात किसी एक set जिसका नाम capital letter से कुछ भी हो सकता है उसके अवेवों को आप किसी एक curly brackets के अंदर रखेंगे curly brackets के अंदर indicate करेंगे प्रदर्सित करेंगे इसको दिखाया कैसे जाता है समझाया कैसे जाता है ऐसे समझेए मतलब ऐसे सोचिए यह आपके घर के मुखिया का नाम है owner का जिसको हम set का नाम कह रहे है यह हम सभी लोग है जो हम अपने घर में रहते है और यह सारे के सारे elements को रखने के लिए जिस घर को आपने develop किया है उसका नाम है curly brackets अब यह जितने भी aware हो है इस सबके सब इस set के part है मतलब इसी से सम्मंधित है इनको प्रदर्शित कैसे किया जाता है बताया जाता है जो जैसे elements है वह set से अगर माली जिस सम्मंधित है तो उसको प्रदर्शित कुछ ऐसे किया जाएगा कहा जाएगा ए belongs to capital A यस यह belongs to capital A इस symbol को हम कहते है belongs to belongs to का अर्थ होता है सम्मंधित है मतलब यह जो element है वह इस capital A अर्थात इस बड़े set से set का जिसका नाम दिया है उससे सम्मंधित है E जो है belongs to capital A I जो है belongs to capital A यस सही है सही है मैंने कहा J belongs to capital A तो आप कहोगे सर नहीं J तो हमारा party नहीं अब जैसे माली जी मैं आ गया तो मैं तो आपके परिवार का सदस से नहीं हूँ तो मैं आपके परिवार से सम्मंधित नहीं हूँ तो इसलिए हमको आप कहेंगे यो does not belongs to this set आप इसको चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं और जेड does not belongs to capital A आप ऐसा अगर लिख दें तो आप सही कह रहे हैं मतलब यह जो element जेड है जो हमारा part नहीं है वह इनसे सम्मंधित नहीं है तो आप कह सकते हैं जैसे I की बात होगी O की बात होगी इस तरह से कोई भी elements जो की उसका part है वो तो सम्मंधित है जो other elements है वो सब के सब सम्मंधित नहीं है अगर उनको सही सही दिखाना है तो आप भी does not belongs to this set इस set का part नहीं है हम ऐसे इसको indicate कर सकते हैं इस पर भी कुछ elements कुछ examples हम लेंगे जिनके द्वारा हम सी जो को समझाने की आपको कोसिस करेंगे देखे कुछ example हमने लिया जिनसे हम यहाँ पर आपको समझाएंगे आप देखिए मैंने एक set लिखा ए है जिसके अंदर कुछ elements दिये गए है आप देख पा रहे हैं आपर कौन-कौन से elements दिये गए है यह सारे elements अलग-अलग दिये गए है which are the following statements are true and why मतलब कौन-कौन सा सही है और क्यों सही है जो मैंने बताया उसी पर आपको relate करते हुए कुछ statement है आप लोग ध्यान दिजेगा यह देखिए सबसे पहला आपने set notice किया था मैं set को एक बार यही पर open कर देता हूँ जिससे कि वो आपको समझ में आये कि कौन-किस-किस के बारे में बात की गई थी आप लोग देख पा रहे हैं देखिए ध्यान से यहाँ पर क्या बोला है कि A is equal to this और finally देखिए किया कहा है CD CD इसी का part है मतलब यह set के अंदर भी एक set है जिसे होता नहीं परिवार के अंदर भी परिवार है वह भी एक प्रकार के सब परिवार हो जाते हैं जब मैं subset पढ़ाऊँगा तो चीज मैं आपको बताऊँगा अब आप ध्यान दिजेगा CD को मैंने बताया कि capital A से बिलांग करता Yes, बिलांग कर रहा है बिल्कुल सही बात है दूसरी बात ध्यान दिजेए हमसे कहा उसी में अगर देखा जाया तो मैंने कहा A belongs to capital A Yes, A भी बिलांग कर रहा है capital A से इसके बाद देखिएगा आप लोग ध्यान से अब जैसे उसी सेट को हम यहाँ पर रख दिये हैं बाकी के elements को हम relate कर रहे हैं यहाँ पर मैंने देखा कि वही सेट आपका रखा गया क्या E belongs to capital A आप कह सकते हैं Yes, belong कर रहा है मैंने कहा A, B, E not belongs to capital A capital A से belong नहीं कर रहा है आगे देखिएगा फाई, अब एक फाई के बारे में मैं आपको बता दूँ फाई को हम कहते हैं null set मैं अभी इसके बारे में आपको समझाता हूँ null set का अर्थ होता है empty set, मैं इसकी type अभी जब समझाओंगा तो आपको clear कराऊंगा इसको हम white set भी कह सकते हैं एक ऐसा set जिसके अंदर कोई element ना हो तो फाई उसको निर्देशित करता है या तो हम लोग open bracket ऐसे curly बना देते हैं वह निर्देशित करता है यह जो element होता है वो सभी का part होता है वह सभी set का एक भाग होता है अर्थात phi belong करेगा capital A से yes phi है मतलब वह उसके अंदर उपलब्द है उसका part है null set, null elements हमेशा किसी भी set का भाग एक हो सकता है लेकिन इसी को अगर हम एक curly brackets के अंदर रख देंगे तो यह एक element की तरह काम करने लगेगा अर्थात अब हम कह सकते हैं इस set का part नहीं है जब किसने कहा belongs to capital A तो हम कहेंगे नहीं है गलत लिखा गया यहाँ पर अब आगे देख लिजिए कहा गया जेड इसको आगे पढ़ेंगे हम लोग लिखा है जेड belongs to capital A क्या ऐसा है नहीं है तो आपको इसने गलत बताया है इस set में कहीं जड़दिक नहीं रहा है तो हम तुरंद कहा देंगे सर नहीं belong कर रहा है इसका part नहीं है आगे देखिए कहा है ब belongs to capital A ब है यस है अब लेकिन इसने क्या बोला है ब does not belongs to capital A जो कि ओ गलत बोल रहा है जबकि हम साफ साफ देख रहे है भी हमारे set का एक part है हमारे set का एक भाग है आगे मैं बढ़ूँगा यह चलिए देखिए आपका एक complete हुआ मतलब आप कोई set बनाते हो उस set को कैसे represent करते हो कैसे denote करते हो यह बात मैंने आपको बताया या मैंने आपको समझाया अब ध्यान दीजेगा मैं आगे बढ़ूँगा और मैं कुछ और चीजें आपको समझाता हूँ उसको notice करते चलिए सभी लोग इसके बाद का जो हम अगला topic यहां पर लेके चलेंगे ओगा representation of set representation आप a set किसी भी set का प्रदर्शन set का प्रदर्शन करना ध्यान दीजेगा जो प्रदर्शन करना होता है set का वह मुख्यता तीन भागों में बटा होता है मतलब कोई एक collection आपको दिया गया जिसको आप set कह रहे हैं उसका जो representation होगा मुख्यता तीन तरह से यहाँ पर define किया जा सकता है जो पहला part है इसका ध्यान दीजेगा उसको हम कहते हैं set builder method set builder method दूसरा जो part है उसको हम लोग कहेंगे roster method roster method तीसरा जो part है हमारे पास वह एक प्रकार की definition method है हम ऐसे कह सकते हैं इसरे part का बहुत प्रयोग नहीं किया जाता है लेकिन जैसे statement by जगर हम लोग यहाँ पर किसी चीज़ को दिखाना चाहें तो statement method हम कह सकते हैं मतलब कथन के द्वारा हम उस पूरी knowledge को आपको provide कर दें अब आपको मैं समझाओं कि इनकी meaning अलग-अलग क्या है जिसे देखे किसी एक ही set को प्रदर्सित करने के लिए अलग-अलग माध्यम हो सकते हैं जिनकी जरुवत अपने हिसाब से अलग-अलग होती है मैं आपको अभी दिखाऊंगा कि किसकी जरुवत क्यों है और यह किसलिए अलग-अलग categorize किया गया है set builder को हम अग्रेजी में और प्रकार के नाम दे सकते हैं rule method इसको कह सकते हैं property method कह सकते हैं इसको अगर मैं अपने हिसाब से समझाओं तो आपको मैं कहूंगा यह एक technical method है किसी भी set को explain करने के लिए, represent करने के लिए यह एक technical method है rule method, property method आप इसको अलग-अलग तरह से यहाँ पर नियम भी धी, आप इस तरह से नाम दे सकते हैं जो roster method होता हुआ, उसको हम tabular method भी कहते हैं tabular method भी कहते हैं हम tabular method का मतलब एक प्रकार से तालिका भी धी अर्थात, मैं आपको समझाता हूँ जैसे इसको समझाने के लिए मतलब किसी set को इसके थूरी represent करने के लिए एक rule लिखना होता है एक property लिखनी होती है किसी भी set के elements को अगर मुझे explain करना है और मैं उसे एक code के माध्यम से आपको provide करूँ तो code generally सब लोग crack नहीं कर पाते हैं इसलिए इसको हमने technical method कहा लेकिन अगर यह technical है तो इसकी एक अलग प्रकार की feature भी होगी इसकी अलग प्रकार की advantage भी होगी जबकि यहाँ पर क्या होता इसकी मदद से हम set के elements को लिख करके दिखाते हैं इसको हम listing method भी इसलिए कह देते हैं मतलब यहाँ पर प्रतेक elements को लिख करके दिखाया जाता है हर elements को जब आप लिख लिख करके दिखाते हैं तो बहुत technical नहीं होता है नार्मल person भी उसको read कर सकता है इसलिए इसको non-technical method भी हम लोग यहाँ पर एक नाम अपने हिसाब से दे सकते हैं statement method का मतलब यहाँ पर जो collection रहता है उसकी एक general reading लिख करके दिखाई जाती है जिसको हम statement के माध्यम से समझ पाते हैं मैं एक चीजों को properly आपको समझाता हूँ जैसे माल लिजे मैंने collection लिया मैंने खा collection up collection up natural number less than 10 collection up natural number less than 10 10 से छोटी सभी प्राकृतिक संख्याओं का समझ यह आपकी प्राकृतिक संख्याओं का समझ यह आपको statement के द्वारा इस set को explain कर दिया गया है जो तीसरा method था वो यही था कि आप किसी एक statement के माध्यम से किसी एक set को प्रदर्सित कर दीजिए आप एक collection को ही बता रहे हमको एक statement की मदद से बता रहे है मैंने इस set को प्रदर्सित करने के लिए मैंने सबसे पहले रोश्टर method apply करने की कोसिस करी मैंने सोचा चलो रोश्टर method से हम इस चीज़ को समझाएं लोगों को रोश्टर method में हमें करना क्या होगा इस set के सभी elements को एक एक लिख करके दिखा देना होगा तो उसको हम रोश्टर method कहेंगे अब आप सबसे पहले set का नाम करण करिए माली जे set का नाम मैंने कहा ए है elements को रखते कहां पर है curly brackets में क्या क्या elements है बताइए एक है, दो है, तीन होगा चार होगा, पांच होगा छे होगा, साथ होगा, आठ होगा और नौ होगा क्यों ऐसा एक से नौ तक ही क्यों क्योंकि दस से छोटी सभी प्राकृतिक संख्या है एक से ही क्यों सुरू क्योंकि प्राकृतिक संख्याओं की सुरुवात कहां से होती है एक से होती है तो मैंने सभी elements को लिख करके दिखा दिया यह collection किसका हो गया प्राकृतिक संख्याओं का जो की 10 से छोटी है अब आप problem समझे अगर मालीजे मैं आप से कहता कि collection आप natural number less than 100 तो आप कहते हैं कि सर लिख तो सकता हूँ लेकिन बहुत लंबा होगा मैं कहूंगा thousand तो आप कहो सर फिर भी मैं लिख सकता हूँ लेकिन इतना लंबा होगा कि हमको लिखने में बड़ी समस्या होगी अगर 1000, 10,000 इस तरह से संख्याओं को मैं दिखाना है तो मैं प्रतेक संख्या को लिख करके नहीं दिखा सकता हूँ उसके लिए मुझे start form apply करना पड़ेगा dot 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 लगा के छोड़ देना होगा लेकिन वो बहुत authentic नहीं माना जाता है इसके लिए हमको क्या करना होता है हमें rule बनाना पड़ता है जो rule हम ऐसा बना दें जिसको सभी लोग पढ़ें और पढ़ करके इस पूरी चीज की पहचान कर पाएं कि properly दिया गया गया है इसका भी नाम मान लिजे मैं एही रख देता हूँ rule बनाया कैसे जाता समझे rule बनाने के लिए जैसे शुरुआत में मैंने आपको एक बात बताया था कि set के अवयों को small letter से प्रदर्सित किया जाता है तो आप कहो कि सर कभी मान लिजे हमें numbers को दिखाना है तो कैसे उसको small letter से दिखाएंगे हमने कहा कि हाँ बिल्कुल दिखा सकते हैं सभी group को दिखाने के लिए हम small letter का ही प्रयोग कर दे हैं सभी collections को दिखाने के लिए चाहे हो numbers से relate करते हुए हों चाहे alphabet से हों चाहे जिससे भी हों सभी को दिखाने के लिए हमें small letters का ही प्रयोग करना होता है माली जे मैंने इसको कहा कि वह X है क्या है X है मैंने small letter से pre-op कर दिया मैंने लिखा यहाँ पर x is such that x अब यहाँ पर आपने दिखा कि इसको हम एंग्रेजी में कहते हैं such that such that हमने यहाँ पर इसको कहा हिंदी में हम इसको कहते है x एक ऐसा x है x एक ऐसा x है x एक ऐसा x है जो बिलांग करता है natural number से किस से बिलांग करता है natural number प्राकृतिक संख्या से बट इसका जो मान है वह less than less than का symbol है क्या है? 10 है less than 10 है ध्याँ दिखें x एक ऐसा set है x एक ऐसा समू है collection है जिसको हम उपर sticker लगा के दिखा रहे हैं जो natural number से ही बिलांग करेगा इसको दिखें जो natural से सम्मंदित है प्राकृतिक संख्याओं से बट वह 10 से क्या है? छोटा है मतलब वो 10 के बड़ा नहीं हो सकता 10 के उपर नहीं जा सकता है अर्थात मैं इसको ऐसे भी चाहता तो लिख सकता था मैं चाहता तो लिख देता x is less than 10 ध्यान दिजिए चो लिखा है x is less than 10 मतलब 10 से छोटा यह मैं लिख देता कि less are equal to 9 मतलब 9 या 9 से छोटा 9 या 9 से छोटा तो दोनों चीज हो सकता था चाहे आप यह लिख देते तब भी सही होता यह भी लिख देते तब भी सही होता अपने हिसाब से हम इन चीजों की reading कर सकते थे समझ सकते थे आपने देखा कि किसी एक statement को जो collection को प्रदर्सित कर रहा था उसी statement को roaster से लिखने का तरीका उसी statement को set builder से लिखने का तरीका और जरूरत क्यों पड़ी मैंने देखा कि आप बहुत कम ही elements को hold कर सकता है इसलिए मुझे यहाँ पर set builder की आउसकता पड़ी यहाँ बात आपने समझा ध्यान दीजीगा आगे मैं बढ़ता हूँ अब मैं इसको थोड़ा सा मैं आपको questions के माध्यम से मैं समझाता हूँ जिससे कि आप relate कर सको और अपने आपको involve कर सको इस concept में, इस topic में तो मैं कुछ प्रस्न ले रहा हूँ जिन प्रस्नों को आपको set builder से roaster, roaster से set builder method में लिखना पड़ेगा जैसे देखिए describe the following sets in the roaster farm हम जो हमारे पास दिये गए set है उनको हमें तालिका विधी में प्रसित करना है अब एक-एक set को हम लोग लेते हैं और उसको लिखने की कोसिस करते हैं आप भी यहाँ पर प्रयास करिए जिससे कि इन सब चीजों को आप relate कर सकें और समझ सकें सबसे पहला statement हम यहाँ पर ले रहे हैं English alphabet में E के पहले आने वाले सभी letters की बात करिए उसके लिए set का नाम मा लिजे मैंने A रखा तो आपको पता है E के पहले क्या क्या आता है A, B, C, D आता है यही आपका answer हो जाएगा जो की अंग्रेजी के letters हैं और E के पहले के letters हैं अर्थात हम इसको A, B, C, D कह सकते हैं दूसरा question देखेंगे हम लोग दूसरे में देखिए लिखा है X belongs to natural number X किस से संबंदित होना चाहिए natural से लेकिन X square आपका 36 से छोटा हो X square आपका क्या हो 36 मतलब उस elements जिसको आप लेने जा रहे हैं उसका वर्ग जो हो ओ 36 से छोटा हो natural की सुरुवात होती कहां से X से एक का वर्ग क्या होता है भाई अगर हमने X लिया 1 तो X square क्या होगा एक ही होगा मैंने 2 लिया तो 2 का वर्ग क्या होगा 4 3 लिया तो 3 का वर्ग क्या होगा 9 4 लिया तो 4 का वर्ग 16 5 लिया तो 5 का वर्ग 25 6 लिया तो 6 का वर्ग 36 अब सोचो 36 ले नहीं सकते अगर यहीं पर less are equal to 36 होता तब हम इसको भी hold कर सकते थे लेकिन यह तो है नहीं हम क्या करेंगे हम इसको भी नहीं कर सकते हैं अर्थात हमारे elements यही हो जाएंगे कौन-कौन से एक से लेकर 5 तक एक, दो, तीन, चार, पाँच एक से लेकर 5 तक के elements हमारे part कहलाएंगे हमारे भाग कहलाएंगे जिनके सभी वर्ग 6 से छोटे हैं मतलब 36 से छोटे हैं मतलब वो 36 के बिलो वाले संख्याएं हैं जो कि जिनका वर्ग 36 36 से बिलो होता है नीचे होता है तो आप एक से लेकर 5 तक के आउयों को जिडर कर सकते हैं ले सकते हैं अगला देखिएगा इसकी बात करते हैं हम लोग यहाँ पर यह देखिए अलग अलग दिये गए हैं हम एक एक करके समझते हैं इसमें यहाँ पर इसको देखिए लिखा है अगर हम लोग यहाँ पर इसको पढ़ें एक्स belongs to natural number प्राकृतिक संख्याओं से match करता है एक्स is such that एक्स मतलब पहले से उसने बता दिया कि वो natural से बिलांग करता है तो prime number और जहाँ पर एक्स का मान जो है वह 10 से बड़ा है और 50 से छोटा है अगर मैं अभाज संख्याओं की बात करूँ जो संख्याओं आपको पता है कि स्वयम से कटती है और एक से कटती है वही अभाजी कहलाती है वह संख्याओं दस से बड़ी तो सबसे पहले तो मैं 11 लूँगा फिर 13 लूँगा, 17 को लेता हूँ 19 को लिया, 23 को लिया, 31 को लिया, 37 को लिया, 43 को लिया और फाइनली 47 को लिया यह संख्याओं हैं मेरे हिसाब से और कुछ चूटा नहीं है आप लोग एक बार मैच करा लीजिए यह हुआ संख्याओं हैं जो 10 से बड़ी हैं और 50 से छोटी हैं तो आपने इस सेट बिल्डर को रोजटर में प्रदरसित कर दिया आपकी परिच्छा में पूछा जाता है तो आप इनका नौलेज रखिए कि अभाज संख्याओं क्या हैं कितनी होती हैं इसके इसके बीच में यह सारी बाते मैंने अपनी उस क्लास में बताया आप वहाँ पर देख सकते हैं अगला देखेंगे हम लोग यहाँ पर अगला कुश्यन इसी में देखी दिया हुआ है जो है क्या लिखा है येक्स बिलॉंग्स टू नैचुरल लंबर येक्स सस्दाइट एक्स इज उकल टू टू येन आपका जो एलिमेंट है एक्चली येक्स है और येक्स बराबर क्या है तू येन है लेकिन येन क्या है पहले उसको निर्धारित करना जरूरी है येन नैचुरल लंबर से बिलॉंग करता है प्राकृतिक संख्या से बिलॉंग करता है लेकिन हमारा element ध्यान रखना यक्स है और यक्स किस से सम्मंदित है? यन से सम्मंदित है आपको पहले यन लेना होगा यन को निर्धारित करना होगा यन प्राकृतिक संख्या से बिलॉंग करता है तो सुरुवात हम लोग एक से करें दो भी होगा, तीन भी होगा, चार भी होगा इसमें कोई range नहीं बताया कि कहां से कहां तक होगा अर्थात हम लिख सकते हैं सबसे पहला element दो, फिर चार, फिर छे, फिर आठ क्योंकि टू यन अर्थात दो से गुड़ा होता जाएगा मतलब आप कह सकते हैं कि समसंख्याओं का समू होगा या आप इसका प्रदर्सन कुछ ऐसे कर सकते हैं दो, चार, छे, आठ, दस, बारा, चौदा, सोला इस प्रकार से इसको इन पनाईट तक हम लोग आपर छोड़ देते हैं बना करके यह इसका process हो गया, आप समझ लिए होगे कि क्या system यहाँ पर बन कर आएगा अगला देखिएगा कहा x belongs to r real number से बिलांग कर रहा है और वो भी लिखा है कि x जो हो वा greater than x हो x greater than अब कोई element क्या अपने से बड़ा हो सकता है नहीं होता है इसको हम लोग simply कहा देंगे कि यह केवल phi होगा और फाई ही यहाँ पर answer इसका कहलाएगा और उसको प्रदर्सित करने का मैं process आपको बताऊंगा यह एक प्रकार का null set बनाएगा null set को प्रदर्सित किया जाता है या तो open bracket से या तो phi से अर्थात इसका अगर कभी हमको set builder करना हो हम इसको लिख सकते हैं या ऐसे लिख सकते हैं मैं इसको अभी थोड़ी दिर में आपको explain करूँगा तो जादा आपको समझ में आएगा अगला देखिए इसी में छटवा number समझते हैं लिखा क्या है इसको पढ़िए अगर हम देखें मतलब एक तरह का भाजक है किसका आप 60 पचास के सभी अभाज भाजकों की बात किया है अब साथ को कौन-कौन संख्या है काट सकती पहले उसको निर्धारित करिए फिर हम लोग यहाँ पर अभाज भाजकों की बात करेंगे कि कौन कौन सी संख्या अभाज्य होंगी सबसे पहले किसी संख्या को काटने की बात किया जाए तो वह संख्या स्वयम से कटती है और एक से कटती है दो भाजक किसी संख्या के फिक्स होते हैं एक साथ बार कटेगा दो तीस बार कटेगा तीन बीस बार कटेगा चार पंद्रा बार कटेगा छे दस बार कटेगा पांच बारा बार सोरी पांच बारा बार कटेगा फिर जो है आपके पास क्या आया दस छे जो है दस बार कटेगा आप तो कोई बचा नहीं तो भाज़त क्या क्या हो गए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, दस, बारा, पंदरा, बीस, तीस, साथ सोयम इसमें से अभाज्य कौन-कौन है? एक तो है नहीं दो है, तीन है, पाँच है बाकी तो मेरे हिसाब से सब भाज्य है इसका जो एंसर होगा, केवल दो होगा, तीन होगा, और पाँच होगा तो दो, तीन, पाँच यहाँ पर इस प्रस्न का एंसर होगा जो कि साथ के सभी अभाज्य भाजक हैं, आप लोग इसको नोट कर सकते हैं आगे बढ़िए अगला देखे क्या लिखा? यक्स इस सजदैट एक्स, इजद टू डिजिट नमबर, सजदैट द समाब डिजिट इज इज एट, एट मतलब दो अंको की संख्याएं हैं, दो अंको की संख्याएं, जिसकी सुरुवात आप जानते हो, दस से होती है और कहां तक होती है? 99 तक इन में से मुझे उन संख्याओं को लेना है, जिनका जोड किसके बराबर हो? 8 के बराबर हो, तो कौन-कौन सी संख्याएं हो सकती है? 17 हो सकता है, क्योंकि एक 7-8 होता है 26 होगा, बिल्कुल हो सकता है, 35 होगा, यस से और होगा इसके बाद देखिए, आपके सामने 44 होगा, बिल्कुल होगा, तिरपन होगा, 62 होगा, 71 होगा, 80 होगा 80 होगा, फिर आपके सामने लाष्ट में कितना हो जाएगा, बताइए 80 के बाद आपके पास 80 होगया, फिर आपके पास यहाँ पर बस 80 तक आपके सामने बन कर आएगा ना 80 के बाद जब 80 के उपर कोई संख्या आएगी तो वह हमेशा 8 से उसके डिजिट का जोड़ बड़ा ही रहेगा तो इसलिए बस यहीं तक यह संख्याएं हो सकती है और इसी को उठा के हम लोग अगर एक सेट में रख देते हैं तो आपकी संख्याएं हो गए 17, 26, 35, 43, 33 सब के बीच कामा लगा करके आपको प्रदर्सित करना है 33, 62, 72 और 80 हो जाएगा सही अंसर आपके सामने ध्यान देना अगला सम्द अगर हमारे पास कोई एक सब्द दिया हो अगर उनके elements का प्रयोग करके हमें एक सेट प्रदर्सित करना है तो हम इसा हम उन सारे letters का प्रयोग करेंगे जो की उसको बनाने के लिए यूज किये गए हैं बट किसी का repetition नहीं करेंगे किसी को बार बार हम प्रयोग में नहीं लाएंगे जैसे अगर मैं इसके लिए सेट बनाऊंगो तो सबसे पहले A को लूँगा यल दो बार है बस एक बार लूँगा अगला ये भी नहीं लूँगा यच पहली बार मिल रहा है लूँगा A नहीं लेना है B लेते हैं और लाश्ट में D लेते हैं आप इस तरह से इस सेट को यहाँ पर प्रदर्सित कर सकते हैं अलाहाबाद के लेटर से जो बनाया जा सकता है आगे बढ़ता हूँ मैं इसके बाद देखी अगला क्या दिया है कहा है इसको हम हिंदी में हम लोग कहते हैं वास्तविक संख्या इसके लिए मुझे इस X स्क्वेर प्लस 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 6 का जो की एक दुखास समी करन है इसका मुझे हल करना होगा इसको हल करने का प्रोसेस आपको पता होगा कि यहाँ पर जैसे 6 है जो कॉंस्टेंट है वो इसके कोफिसेंट इसके गुडां के साथ गुडा होगा मतलब 6 आएगा 6 के ऐसे दो गुड़न खंड जिनका जोड 5 के बराबर हो तो 2 और 3 का गुड़न 6 होता है 7 साथ जोड जो है 5 होता यह 5 होगा X स्क्वेर प्लस 2 X X plus 3 X हम लिक सकते हैं प्लस 6 लिखा यहां पर X कामन किया X plus 2 आया प्लस 3 कामन किया X plus 2 आया अब पुरा सरूशन अगर हम करेंगे X plus 2 दोनों में कामन होगा और X plus 3 आएगा तो यहां पर X की 2 बैलू आपके सामने बनेगी एक तो minus 2 दूसरी minus 3 ये दोनो elements answer होंगे क्योंकि ये दोनो real number से belong भी कर रहे हैं अगर यहीं पे लिखा होता natural number तो आप कहते हैं natural तो दोनों है यह नहीं तो answer नहीं है whole number लिखा होता तो नहीं होते integer लिखा होता तो जरूर होते rational number है तो जरूर होंगे इसलिए numbers का classification पढ़ना हमारे लिए बड़ा ही जरूरी होता है जिसका video description में है आप उसको देख सकते हैं आगे देखेंगे इसकी बात करें कहा x is said that x is solution आप x square minus 16 बराबर 0 x किस से belong कर रहा है real number से मैंने इसको भी साल भी किया तो लिखा x square minus 16 बराबर 0 मैं लिख सकता हूँ x square बराबर 16 x बराबर आप क्या लिख सकते हैं plus minus 4 मतलब 4 का वर्ग करिए तब भी सोलाएगा minus 4 का वर्ग करने पर भी सोलाएगा अर्थात इसके elements minus 4 और plus 4 होंगे जो कि real से बिलांग कर रहा है इसलिए मैंने दोनों लिया अगर natural से बिलांग करता तो केवल plus 4 लेता integer से करता तो दोनों लेता whole number से बिलांग करता तो plus 4 लेता इस तरह से हमको इन सब चीजों को care करते हुए चलना होगा और अपने answer का निर्धारण करना होगा जैसे मैंने set builder से roster में convert किया उसी तरह से roster से set builder में कैसे convert करेंगे यह बात मैं आपको 1-1% के माध्यम से बताने जा रहा हूँ आप लोग ध्यान दीजेगा जैसे पहला देखा 1 से लेकर 9 तक ऐसा ही example मैं पहले करा चुका हूँ इसको प्रदर्शित करेंगे का बहुत process है मेरे सामने बहुत तरीका है सबसे पहले जीज मैं कहूँगा X is set that X अगर हम natural के माध्यम से करना चाहते हैं तो कहेंगे X belongs to natural number ठीक और last में लिख देंगे X is less than 10 लिख सकते हैं X is less than 10 लिख सकते हैं दूसरा अगर मैंने अनुभो किया तो लिखा सबसे पहले एक फिर लिखा एक बटा दो एक बटा तीन एक बटा चार एक बटा पांच सोवान ऐसे ही बढ़ता चला गया होगा मतलब उपर सब में fix है इस एप को भी आप एक बटा एक लिख सकते हो उपर सब का देखी क्या fix है उपर सब में एक fix है नीचे संख्या एक से सुरू हो रही है और जा रही है मतलब natural numbers का प्रियोग किया जा रहा है मैं लिखूंगा इस इस सब दैट एक्स ध्यान देना इस उकल टू वन अपान एन वन अपान क्या होगा यन क्योंकि यन हमारे सामने जहां पर मैं बताऊंगा यन बिलांग्स टू नैचुरल लंबर यन प्राक्रितिक संख्याओं का समू मतलब जो एक, दो, तीन, चार, पान, सौन, इंफनाइट तक जा रहे हैं उस सब की सब प्राक्रितिक हैं उपर मैंने यहाँ पर वन फिक्स कर दिया इसलिए यहाँ पर इसको आप प्रदर्सित कर सकते हैं येक्स सस्दाट एक्स येक्स इज उकल टू वन अपान यन से और यन की बात अगब सोचिए आप लेजिए अपने हिसाब से प्राक्रितिक संक्या है एक लेंगे तो एक बटा एक मतलब ही आ जाएगा दो लेंगे एक बटा दो तीन लेंगे एक बटा तीन चार लेंगे एक बटा चार इस प्रकार से आपर बनता चला जाएगा आगे बढ़िए इसी तरह का दिखी एक दूसरा पैटन भी हमने लिया C में आप लोग देखोगे तो समझ में आएगा आपको यहाँ पर हम फोकस कर रहे है मैंने देखा कि पहले उपर 1 है नीचे 2, 2 बटा 3 मतलब यहाँ गया, फिर यहाँ गया, फिर यहाँ गया इस तरह से गया है मैंने अनुभव किया, जो उपर अगर यन है तो नीचे यन प्लस 1 है मतलब एक जुड़ गया है मैं लिख दूँ यहाँ पर X is such that X X is equal to यन अपान यन प्लस 1 मतलब जो elements से आपका X है और उसका amount explain कैसे किया जाएगा यन अपान यन प्लस 1 से यन क्या है यन यहाँ पर belong करेगा natural number से यही इसका proper representation हो गया अब आप सोचिए कहीं आपको इसको दिखाना है और explain करना लोगों को कैसे कर सकते हैं आप कोगे सर मेरा elements X है जो depend करता है यन पर लेकिन actually X है क्या X जो है ओ है यन अपान यन प्लस 1 है अब समझे यही तो आपका set है न यन के elements किस से belong करेंगे natural से 1 रखूंगा तो 1 अपान 1 प्लस 1 2 रखूंगा 2 अपान 2 प्लस 1 3 रखूंगा 3 अपान 3 प्लस 1 इस तरह से जो आपके given sets में elements हैं वह आपके इस formula को justify कर रहे हैं इस formula के अंतरगत ही बन कर आ रहे हैं तो आप इसको note कर सकते हैं अगला देखेंगे इसी तरह से देखे D दिया है आप समझेए यहाँ पर तूसरा एक pattern दिया 1 बटा 2 है 2 बटा 5 है 3 बटा 10 है 4 बटा 17 है 5 बटा 26 है अर्थात में कह सकता हूँ यन अपान यन स्क्वेर प्लस वन है यन अपान यन स्क्वेर प्लस वन है same to same है मतलब x is said that x x is equal to x is equal to यन अपान यन स्क्वेर प्लस वन यन belongs to natural number same वही process है same तरीका है अगर आप समझना चाहते हैं जैसे इसके बाद हम इसकी बात अगर करें पाचवा नमबर देखी रहान से e is equal to आपको क्या दिया है minus 2, minus 1, 0, 1, 2 देखा जाए तो यहाँ पर सुरुवात minus 2 से हो रही है और इंड प्लस 2 पे हो रही है अर्थात मैं कह सकता हूँ x is said that x x belongs to i किससे बिलांकर i से या मैं z लिख सकता हूँ यहाँ पर दोनों लिख सकते हैं लेकिन मैं कहूंगा जो x है वह greater r equal to minus 2 है मतलब minus 2 के बराबर है उससे बड़ा है less r equal to क्या है 2 है आप चाहते तो लिख देते greater than 3 but less, sorry, minus 3 but less than 3 आप ऐसे भी लिख सकते थे तो आपकी मर्जी है अगर आप चाहो तो इसको इस तरह से प्रदर्सित कर सकते हो मतलब आपसन देखना exam में जो match कर जाए उसका हम लोग यहाँ पर प्रियोग कर सकते हैं आगे मैं बढ़ू देखिए यहाँ पर छठा नंबर आपके सामने है बोर्ट पर यप इजुकल्ट दूसरा एक सेट है minus 2 and 2 अभी हमने देखा मैं चाहो तो इसको ऐसे लिख सकता हूँ x सद्देट x is equal to या x square is equal to मैं लिख दूँ 4 क्योंकि 4 के दोनों वर्गमूल है 4 के वर्गमूल की बात किया जाए तो minus 2 और plus 2 हो रहा है लेकिन यहाँ बताना पड़ेगा x belongs to real number यह आपका collection है जिसको हमने यहाँ पर प्रदर्सित किया है I hope यहाँ भी clear हुआ होगा जो हम लोगों ने पढ़ा उसी चीज को हम apply कर रहे हैं जैसे इसकी बात किया जाए यहाँ पर g is equal to 0 से शुरुआत होकि 3 के multiples है 3 के पहाड़े की तो बात है तो मैं लिख दू x is equal to 3n लेकिन मैं बता दूँगा n belongs to whole number मैं लिखूँगा x is such that x x is equal to 3n 3n अर्थात ऐसे समझे जो x है वह आपका 3n है और n क्या है whole number है whole number कहाँ से सुरू होता है 0 से 0 के बाद 0 मतलब 0 को 3 से गुड़ा करी दे कितना आएगा 0 आएगा अगला number 1 होगा 1 को 3 से गुड़ा करे 3 आएगा 2 को 3 से गुड़ा करे 6 आएगा 3 को करे 9 आएगा अर्थात जो आपकी requirement है यह पूरी कर देगा आप इसको यहाँ पर लगा सकते यह सही answer इसका बन जाएगा आगे देखिएगा इसके बाद देखिए क्या दिया है लिखा है 1, 4, 9, 16 आपको समझ में आ गया होगा यह किसका वर्ग है 1 का square है 2 का square है 3 का square है 4 का square है अर्थात हम कह सकते है यहाँ पर 1 square है क्यों? X X किसके बराबर 1 square है और 1 क्या है? 1 natural number से बिलांग कर रहा है लेकिन एक बात बताना पड़ेगा 1 is less r equal to 10 भाई यह भी तो बताना है ने कहां तक जा रहा है 10 का whole square अर्थात 100 तक तो clear ही है 100 तक तो जा ही रहा है तो हम लोग यहाँ पर 1 is less r equal to 10 बताएंगे और finally यहाँ पर 1 is less r equal to 10 बताएंगे लिख देंगे हमारा काम हो जाएगा तो जो हमारी requirement है हम उसको पहले explain कर ले उसको प्रदर्शित करने का हमारे पास अगर concept है तो हम इसको समझा जा सकते हैं समझ सकते हैं आगे मैं बढ़ूँगा 9 नमबर 9 नमबर देखिए पढ़ा हमने तो लिखा October, November, December अब आप इसको क्या लिख सकते हैं हम लिख सकते हैं एक्सिस सद्धाट एक्स इज दे कलेक्सन आप is the collection of month ऐसे लिख दे collection of last three months इस साल के अंतिम तीन महीने last three month आप year साल के तीन महीने है किसी भी year के तीन अंतिम के महीने October, November और December होते हैं तो आप इसको ऐसे explain कर सकते हैं एक लिखा है June, February, March, July, August, October, December मुझे पता है कि जो years जो month होते हैं कोई 28 days का होता है कोई 30 days का होता है कोई 31 days का होता है कोई 29 का होता है अब अगर मैं जनवरी की बात करूँ 31 दिन, March 31 दिन, May 31 दिन अर्थात उन सभी months को रखा गया है जिन में 31 दिन होते हैं 31 days होते हैं तो मैं लिखूंगा जिसमें 31 दिन होते हैं उन महीनों का संग्रा है उन महीनों का कलेक्शन यहाँ पर आपको दिया गया है आपके सामने क्या हो गया? set builder से roaster में लिखना roaster से set builder में लिखने का process हो गया I hope यह चीज आप सभी को clear हुआ होगा इसको आपने clear किया होगा और समझा होगा आगे मैं एक और चीज आपको समझाता हूँ क्योंकि मैंने अभी आपको representation बताया है अब मैं थोड़ा सा आपको classification की तरफ लेकर चल रहा हूँ classification में मैं आपको कुछ बाते बताऊँगा जिसको आपको समझने की जरुवत है तो set के classification पर हम लोग आते हैं classification after set इसको खुब ध्यान से आप लोग समझिए कि set का समुच्चे का वरगी करण कैसे किया जाता है हम कह सकते हैं समुच्चे का वरगी करण अर्थाद जैसे कोई पूछे आप से कि समुच्चे के कुल कितने प्रकार होते हैं तो ऐसे तो कोई बहुत प्रकार अलग-अलग लोग बताते हैं लेकिन हम लोग इसको एक अलग तरह से यहाँ पर define करेंगे और अलग तरह से यहाँ पर इसको समझने की कोसिस करेंगे सबसे पहली चीज हम लोग यहाँ पर कह सकते हैं पहला जो मैं अपने हिसाब से classification करता हूँ मैं एक कहता हूँ empty set पहला set मैंने यहाँ पर नाम दिया है empty set दूसरा मैंने नाम दिया है non-empty set तो सबसे पहले हिसाब से अगर मैं कहूं तो मैं set के दो प्रकार यहाँ पर मान कर चलता हूँ empty set मतलब या तो set के अंदर elements हैं या नहीं है अगर नहीं है तो इसको हम empty set कहेंगे हिंदी में रिक्त समुच्चे कहेंगे अंग्रेजी में इसको हम नल सेट कहेंगे इसको हम वाइट सेट कहेंगे इसको हम लोग जो है रिक्त समुच्चे कहेंगे आप अपने हिसाब से इसका नामकरण कर सकते हैं और इसको जो डिनोट किया जाता है ध्यान देना इसको null set, empty set, wide set, trick समुच्चे इस तरह से अलग-अलग नाम करण यहाँ पर कर सकते हैं definition अगर मैं दूँ, a set having no any elements, having no any elements, एक ऐसा समुच्चे जिसके अंदर कोई भी अवयव ना हो उसको हम null set कहते हैं, wide set कहते हैं, empty set कहते हैं, खाली समुच्चे कहते हैं जैसे आप example के तौर पर कह सकते हैं, मैंने suppose कर यह कहा कि collection आप natural number, ध्यान देना collection आप natural number less than one, less than one, एक से छोटी प्राकृतिक संख्याओं का समुच्च, बताइए है कोई, आपको अगर से कोई संख्या नहीं, सबसे छोटी संख्याओं की होती है मैंने का collection आप natural number greater than, ध्यान देना, greater than five but less than six, पांच से बड़ी और छे से छोटी प्राकृतिक संख्याओं का समुच्च, तो पांच से बड़ी तो अगली संख्या छेई होगी ना, हाँ यहाँ पर real होता तो बात दूसरी थी, natural number में पांच से अगली जो संख्या होगी और छेई होगी अर्थात इनके बीच कोई संख्या नहीं है, यह null set है, इसको जो denote किया जाता है, जैसे मैं भी थोड़ा सा जिकर भी कर चुका हूँ आप लोगों से, denoted by, या तो मैं इसको फाई से denote करूँगा, इसको हम फाई कहते हैं, या तो मैं open bracket से इसको denote करूँगा, अगर कहीं पर open bracket लगा है, that means null set, या simply फाई लिखा है, that means null set, तो दोनों को हम लोग यहाँ पर फाई को, या null set, open bracket को हम null set का प्रियोग करके यहाँ पर दिखा सकते हैं नल सेट को दिखाने के लिए यूज कर सकते हैं दूसरा मैंने कहा कोई भी सेट जिसके पास having at least one element मतलब कह सकते हैं कम से कम एक आवयव हो एक आवयव हो अर्थात हम अंगरेजी में इसको कह सकते हैं containing at least one element at least one element अर्थात किसी एक समुच्चे के पास यदि एक भी elements है तो वह खाली नहीं है class है class में अगर एक बच्चा भी बैट गया तो वह खाली class नहीं है मतलब उसमें कोई तो बैठा है वो भले ही एक elements है एक ही है या हजार है या गिना नहीं जा सकता लेकिन वह अब खाली नहीं है नल नहीं है हाँ class में अगर कोई नहीं है तो वह नल class है खाली class है अब इसकी definition और इसका classification फिर से कर अब इसका तो कोई classification possible ही नहीं है जब नल ही है तो क्या classification अब जो नल नहीं है उसका classification फिर से कर सकते हैं एक बनेगा finite एक बनेगा finite दूसरा बनेगा infinite मतलब finite का अर्थ होता है countable मतलब जिन सेट के elements को गिना जा सके उसे हम कहेंगे countable अर्थात finite और जिसके ओयों को ना गिना जा सके उसे हम कहेंगे infinite अर्थात uncountable जैसे example के तौर पर आप मा लिजिए अपने परिवार के सदस्यों की बात कर रहे हैं तो गिन सकते हैं तो countable है जैसे आप natural number greater than 10 बोल रहे हैं तो कभी नहीं गिन सकते हैं uncountable है ऐसे आप अगर कह दे आप कह दें integer less than 5 तो integer चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो नहीं गिना सकता है natural number क्योंकि bounded होता है एक से शुरू होता है whole number जिरो से शुरू होता है इसलिए इनको अगर हम greater में कहेंगे तो नहीं गिन सकते हैं integer कहीं नहीं गिन सकते हैं ना तो less में ना तो greater में हाँ अगर हम उसको enclosure कर दें जैसे कि greater than something less than something तो गिन सकते हैं तो जो ऐसा set हो जिसके elements को जैसे माली जी आप ऐसे कह दें कि all the stars in the sky तारों को गिन सकते हैं नहीं hairs on your head गिन सकते हैं नहीं गिन सकते हैं तो आपके uncountable infinite set हैं लेकिन अगर elements गिन सकते हैं जैसे माली जी हमने का all the universities in the country गिन सकते हैं All the words in the book, गिन सकते हैं, कितने बिसे हैं, कितने देश हैं, सब गिन सकते हैं, भले ही गिन पाएं, भले ही उसको गिनने में बहुत समय लगे, लेकिन हम उसको गिन सकते हैं, तो finite है, नहीं गिन सकते हैं, तो इन finite हैं, और मैं आपको एक सब नहीं पर बता दू, इसके classification में, यह आपकी अभी और explain करी जाएगी जिसमें आपको अब मिलेगा single set या singleton set और universal set जिसको हम लोग यहाँ पर वहीं से अब explain करेंगे लेकिन इस classification का जो अगला part होगा वो अगले session का रूप होगा यहाँ तक की चीजों को मैं आपको यही पर final करके जाओंगा इसमें आप आगे के session में जब जाओगे तो आपको और चीजें यहाँ पर relate करती हुई समझ में आएंगी तो सबसे पहले यही पर थोड़ा सा जो finite है और infinite है उसके बारे में एक सब्द मैं और बता दूँ जिसका नाम है cardinal number opposite cardinal number opposite अर्थात किसी एक समुच्चे के आवयों की गिंती गिनना किसी भी set के बात अगर हम करें यहाँ पर तो उस set का जो cardinal number होता है उसको denote करने के लिए हम लिखते हैं या नाप ए अगर मैंने लिखा या नाप है that means it is saying that the number of elements in a set number of elements in a set मतलब set में कितने आवयों हैं elements in a set मतलब समुच्चे में कुल कितने आवयों हैं उसको कौन बताता है cardinal t बताती है अर्थात किसी set के साथ अगर यह न लगा दिया that means हो हमसे पूच रहा है कि how many elements in the set set में कुल कितने आवयों हैं यह पूचा जा रहा है यह तभी possible होता है जब set finite हो it's only this concept only accepting part of the finite set मतलब अगर finite set है तभी तो हम उसकी cardinalty decide कर सकते हैं otherwise नहीं कर सकते हैं अब माली जी कोई set है जिसके पास elements किने ही नहीं जा सकते हैं तो हम कैसे count करके बताएंगे कितने यहाँ पर elements हैं कितने नहीं जैसे माली example मैंने दिया आपको मैंने लिखा यहाँ पर ABC अब आप से मैंने पूचा what about Yen of A तो आप कहोगे सर इसका मतलब होगा तीन क्योंकि तीन elements है अब मैंने कहा माली जी मैंने लिखा B एक set है जिसके पास elements है सपोच करिए 1, 2 तो आप कहोगे सर इन आप B बिल बी 2 क्योंकि दो elements है मैंने लिखा C जुकल टू 1 अब आप कहोगे इन आप C बिल बी अगेन 1 यह भी 1 होगा यहाँ थोड़ी सी confusion लोग को होती इसलिए मैं आपर बता रहा हूँ मैंने लिखा एक set है D D जुकल टू मैंने लिखा 0 आप से मैंने पूचा What about या आप D तो हो सकता है कुछ लोग कहें सर्फ 5 5 मतलब null ऐसा नहीं है null यह नहीं है क्योंकि इसके पास एक element हो है 0 अर्थात इसका cardinal number क्या हो जाएगा 1 हो जाएगा कुछ एक example इसके ले करके इस concept को हम लोग यहीं पर clear कर देंगे आपको मैं final करा देता हूँ जाच कीजिए कि दिये गए समुच्चे अर्थात check whether the given sets are finite or not if it is finite find the your cardinal number उनके cardinal number भी बताईए जैसे देखिए पहला है यक्सिस सद्धाट एक्स is the set of natural number less than 7 yes it is finite किन सकते हम लोग क्योंकि natural number हमेशा less में गिने जा सकते है क्या होगा 1,2,3,4,5 और 6 बताईए कितने elements है अगर हम set का नाम A रख रहे हैं तो यहाँ पर A will be what? 6 6 कुल elements है अर्थात इसका cardinal number क्या हो जाएगा? 6 हो जाएगा आगे मैं बढ़ हूँगा जैसे इसकी बात अगर हम लोग करें लिखा एक्सिस सद्धाट एक्सिजुकल टू अन अपानियन यन बिलांग्स टू कैपिटल एन अर्थात नैचुरल से बिलांग कर रहा है इसकी कोई limit नहीं है तो infinite होगा इसके elements infinite होगे अर्थात इसका कोई cardinal number हम लोग decide नहीं कर सकते हैं कोई cardinal number नहीं decide कर सकते हैं आगे आई तीसरा देखिए लिखा दिस्ट आप all the letters in the word trigonometry trigonometry के अगर हम elements की बात करें तो T होगा मैंने भी अलाहबात को लेके explain किया था R होगा I होगा G होगा O होगा N होगा M होगा E होगा T हो चुका है R हो चुका है Y होगा देखिए सब different different T, R, I, G, O, N, M, E, Y अगर elements की बात करें ध्यान दीजेगा 3, 3, 6, to 8 तो इसका मतला बगार इस set का नाम सपोज कर यह C है इसके पास को लिमिला के 8 elements अब इसको देखिए हम सभी लोग देखने X सद्धाइट X X belongs to Z means integer means पुडांग है और यहाँ पर less than क्या है 1 है कोई bounding नहीं है तो counting ही नहीं अर्थात इसको लिखनेंगे infinite अर्थात infinite है तो सीधी सी बात है यहाँ पर हम लोग इसके elements को गिन नहीं सकते हैं आगे मैं बढ़ता हूँ पांचवा नमबर देखिए लिखा X से सद्धाइट X belongs to Z means integer X की elements bounded है कौन कौन होंगे minus 3 नहीं होगा क्योंकि greater than बोला तो minus 2 minus 1 0 1 और 2 3 भी नहीं होगा आप समझ रहें तो कुल 5 elements है तो हम कह सकते यहन आप अगर हम इसको यहाँ पर E कहें तो यहाँ कुल मिला के यहाँ पर 5 elements है इसी तरह से अगर हम इसकी बात करें next लिखा है यहाँ पर भी Yen हमारे पास limited है तो finite तो है ही है अब elements कितने होंगे बस इतनी संख्या जितनी Yen की होगी उतनी X 5 की power Yen की होगी means Yen हमारे कौन-कौन होगे 1 होगा यहाँ पर यहाँ पर एक चीज और बताना चाहिए जिसे Yen belongs to natural number अगर natural number है तो मैं 1 लूँगा 2 लूँगा 3, 4 और 5 तो कुल मिला कि Yen आप 5 यहाँ पर Yen आप अगर हम सेट का नाम E, D कुछ भी रख दीजिए B सपोच करिए तो यहाँ पर elements कितने हो जाएंगे cardinal number इसका 5 हो जाएगा आगे देखिए X is such that X is a vowel in the word equation वाविल इसमें कौन-कौन होगा E होगा U होगा A होगा I होगा O होगा तो कुल मिला कि 5 A, E, I, O, U पूरा है इसमें तो हम लोग देख देगे यहाँ पर अगर सेट का नाम सपोच कर यह C है तो कुल मिला कि इसकी cardinalty कितनी हो जाएगी 5 5 के 5 यूज को रहे Set up all the stars in the sky infinite है मैंने अभी बताया आप लोग को infinite है X square minus 4 is equal to 0 X belongs to natural number तो हम X is equal to X square is equal to 4 लिख सकते X is equal to plus minus 2 लिख सकते है लेकिन natural number है तो हम केवल 2 को लेंगे X के अंदर केवल 2 आएगा finite है और अगर सेट का नाम C है तो हम लोग इसके elements यहाँ पर कितनी cardinal number बताएंगे 1 बताएंगे last में हम लोग आ गए एक complete हो गया आपका final हो गया तो इस तरह से हमने इसको final किया अब देखिए जैसे हम लोग अपने structure की बात करें तो अभी हम लोग यहाँ पर कहाँ पर पहुँच चुके हैं classification पर पहुँच चुके है classification में भी मैंने आपको जो बताया है कहां तक मैंने कहा set या तो जो है empty होगा या तो non-empty होगा empty होगा तो उसको हम लोग और further classified नहीं कर सकते हैं non-empty होगा तो उसका further classification जैसे की finite infinite हुआ अब इसी के आगे हम लोग continue करेंगे single turn universal के साथ हम पहुँचेंगे subset में power set सीखेंगे और जो मैंने आपको schedule structure दिया है उसको मैं आपका continue उसी sequence के हिसाब से करते रहूँगा आप सभी लोग पूरी तरह से believe करिए बरोसा जताइए जैसा कि हम सभी लोग इतने दिन से एक दुसरे के साथ जुड़े हुए हैं एक commitment के साथ एक फेत के साथ वो फेत आपका वरकरार रहेगा हमेशा के लिए इस बात का मैं आपको commitment करता हूँ चलिए जुड़ करके हम सभी लोग इस पूरे session को इस पूरी journey को बहुत ही मजबूती के साथ सही रूप में आगे ले जाएं Thank you so much बहुत बहुत धन्यवाद